हलो एवरिवान आइम रिद्धिरण यो वाचिंग्स का इस दलमेट सो मुझे पता है कि आप लोगों ने बहुत दिनों से वेट कर रहे थे कि कब 15 जुलाई का मीटिंग होगा और हम लोगों को पता चलेगा कि मीटिंग में क्या बोला जा रहा है तो देखिए एक बहुत इंपोर्टन उसके उपर ही आपका आपडेट देना है और भी एक इंपोर्टन आपडेट देना है अभी अभी एक प्रेस करफेंस हुआ है जहाँ पर पार्तो चैटरजी कुछ इंपोर्टन चीज बोले है जो नया एडमिशन के स्टूडन से मतलब 12 म पोला गया है तो यह दो इंपोर्टन चीज इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे बहुत ही इंपोर्टन है हर एक यूनिवर्ट्सरी स्टूडन के लिए वीडियो कान तक जरूर देखना और अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको सब्सक्राइब करेंगे जो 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 आपका स्टूडन को फिजिकली प्रेजन रहने का कोई जरूरत नहीं है जो भी होगा ऑनलाइन होगा और अगर कहीं पर फिजिकली जाना पड़े तो वहाँ पर पेरेंट्स को या फिर किसी गर्जेन को जाना पड़ेगा कोई भी स्टूडन को घर से बाहर निकलने का कोई भी जरूरत नहीं है घर से आप एडिमिशन प्रिसे से लेके आप बोल सकते हर एक चीज ऐख से लेके हर एक चीज़ आप कर सकते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टन अप्डेट था जो जो नया एड्मिशन लेंगे स्टूडेंस के लिए मैंने आपको बता दिया अब चलिए जो मीटिंग होने वाला था वहां पर क्या हुआ है हम लोग इंडियर्स जान लेते हैं देखिए WVUHS मतलब West Bengal University of Health and Sciences के जो VCs है और प्रो VCs है उनके साथ एक मीटिंग हुआ है वर्चुलर कांफरेंस में पर जो नॉर्मल उनिवर्सिटी के स्टूडेंस मतलब बोल सकते हैं जो Engineering के उनिवर्सिटी है या फिर आप बोल सकते हैं Normal Honors है B.com, B.sc, M.com, M.sc यह सब के जो उनिव UK, New Badron University, Jadapur University यह सब के जो VCs है वो मीटिंग में एटेंड नहीं थे आज यह क्लिरली बोला गए है ट्वीट करके हम लोग का जो Governor है जैदिद धनकर सर कुछ टाइम पहले एक ट्वीट किये है जहाँ पर यह बोले हैं Unfortunately बाकी जो VCs है वो एटेंड नहीं किये है यह Virtual Conference जहा तब तक वहाँ से हम लोगों को invite नहीं किया जाता कि किसी मीटिंग में एटेंड कीजे तब तक कोई भी VC कोई भी मीटिंग में एटेंड नहीं कर सकते और यहाँ पर थोड़ा दिन आप बोल सकते कुछ दिनों से चल रहा था कुछ प्राब्लेम गवर्नर एंड हम लोगों क आप देख सकते हैं यहाँ पर बोला गया है 16 आप बोल सकते हैं 7 मतलब काल आप लोगों का 11 बजे एक मीटिंग होगा जहाँ पर बोला जाएगा कि मीटिंग में एक डिसन लिया गया है पर original जो students वेट कर रहे थे मेरे जो subscribers वेट कर रहे थे उसका मीटिंग आज नहीं हो पा था कि 29 एप्रिल को जो UGC का guideline आया था उसको follow करके जो modalities तयार किया गया है वो modalities से अभी university follow करेंगे क्योंकि 6 जुलाई को जो बोला गया है finally students का compulsory exam लेना पड़ेगा वो इस time के अंदर West Bengal follow नहीं करेंगे अब हो सकते है UGC से अगर force किया जाए UGC से अगर बोला जाए न मुंबाई बोल रहा हूं महाराष्टर की तरह हम लोगों के West Bengal में भी आपका decision लिया जाए और वहाँ पर ये बोला जाए कि हम लोगों का भी disaster management act जो है वो लागू किया जाएगा और आप लोगों का final semester के जो students से उनका exam नहीं होगा तो अभी तक अगर आप मुझे पूछे मुझे लगता है कि आप लोगों के exam होने का chance इस time के अंदर बहुत ही कम है जो आपके university जो वोड़े हो ही follow कीज़े अदर कुछ भी चीज़ आप बोल सकती इस time के अंदर follow मत कीज़े university से जैसा आपको बोला जा रहा है form fill आपको exam हो वैसा ही चीज़ आप कीज़े आपके लि नहीं मिल रहा पर अगर कोई response मिले मैं आपको ज़रूरी वीडियो बना के बोलूँगा तभी तक university से जो बोला जा रहे है आप follow कीज़े जो modalities पब्लिस किया गया है उसको ही follow कीज़े आपको वही अभी के लिए आपको follow करना पड़ेगा तो मैंने आपको इन लिटल्स बत झाल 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 झाल